नमस्कार, स्वागत है आप सब लोगों का एक बार फिर से मेरे चैनल startingfromscratch पे। आशा करता हूं आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो 70वां BPSC का एग्जाम अब हमारे बिल्कुल नज़दीक है, 30 सितंबर का डेट है। देखते हैं आगे बढ़ता है या नहीं, बट फिर भी उसको लेकर ये प्रैक्टिस सेट है और ये प्रैक्टिस सेट आठवां है। इसके पहले हम लोग 1 से 7 नंबर तक प्रैक्टिस, प्रैक्टिस सेट कवर कर चुके हैं, जिसमें हम लोग 350 से ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑलरेडी हम लोग कवर कर चुके हैं। अगर आप लोग वीडियो नहीं देखें तो ज़रूर जाकर देखिए। एग्जाम के पहले पहले तक लगभग मैं 50 प्रैक्टिस सेट ले-, लेकर आऊँगा, जिसमें हम लोग 2000 से ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करेंगे। और आप मानकर चलिए कि BPSC एग्जाम 2024 जो कि सितंबर लास्ट में होने वाला है, उसमें 55 से 60 क्वेश्चन आपको इसी सीरीज से देखने को मिलेगा, ये आपको मेरी गारंटी है। तो आज का जो आठवां प्रैक्टिस सेट है वो बिहार स्पेशल क्वेश्चंस को लेकर है। तो आइए समय ना वेस्ट करते हुए चलते हैं अपने वीडियो की ओर। बट उसके पहले आप ये जान लीजिए कि ये जो वीडियो आप पूरा देखिए, उसके बाद आप पीडीएफ इसका चाहेंगे तो पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और साथ ही साथ ये जो 1 से 7 नंबर तक के वीडियो है उसका भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो की ओर। आइए देखते हैं अपने पहले क्वेश्चन को। Kanwar lake bird sanctuary is located in which district? मतलब कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य ये बिहार के किस जिले में स्थित है, आपको ये बताना है। तो ये स्थित है बिहार के बेगूसराय जिले में। पहले का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इसके साथ साथ ये जो कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य है ये बिहार का पहला रामसर साइट बना था और ये बना था सन 2020 में। इसके अलावा कुछ और जो सेंचुरीज और पार्क हैं वो हम लोग देख लेते हैं। एक है गोगाबिल बर्ड सेंचुरी, ये है बिहार के कटिहार जिले में। उसके अलावा गौतम बुद्ध सेंचुरी, ये गया के बोध गया में स्थित है। इसके अलावा Sanjay Gandhi national biological park, ये बिहार के पटना जिले में स्थित है, जो कि बिहार की राजधानी भी है। इसके अलावा विक्रमशिला गैंजेटिक डॉल्फिन सेंचुरी, ये बिहार के भागलपुर जिले में है। और last Udaipur wild life sanctuary, ये बिहार के पश्चिम चंपारण जिले में है। तो ये कुछ नाम मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं ताकि कई बार एग्जाम में आ जाता है, जैसे कि गोगाबिल बर्ड सेंचुरी ये बिहार के किस जिले में है, तो आपको बताना है कटिहार जिले में है। आगे देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, नागी और नकटी पक्षी अभ्यारण्य ये बिहार के किस जिले में स्थित है? ये बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और करंट अफेयर्स का भी ये क्वेश्चन है, ऐसा इसलिए आगे हम लोग एक्सप्लेनेशन में बात करेंगे। तो ये जो नागी और नकटी पक्षी अभ्यारण्य है ये बिहार के जमुई जिले में स्थित है। दूसरे का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो अभी हाल ही में वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे 2024 मतलब विश्व पर्यावरण दिवस 2024 को, जो कि 5 जून को मनाया जाता है हर साल, तो इस बार क्या हुआ, ये जो नागी और नकटी बर्ड सेंचुरी है बिहार का, इसको रिकॉग्नाइज किया गया Wetland of international importance category में, और इसीलिए इसको रामसर साइट इसको बनाया गया। तो ये जो दोनों है, नागी और नकटी, ये दोनों मैन मेड है, और ये कहाँ पे है? बिहार के जमुई जिले में जो झाझा फॉरेस्ट रेंज है वहीं पे है ये नागी और नकटी पक्षी अभ्यारण्य। तो बिहार के पास अब टोटल तीन वेटलैंड साइट्स है रामसर कन्वेंशन के तहत। तो वो कौन-कौन से हैं? तो एक तो है हमारा कांवर लेक बर्ड सेंचुरी, जो हम लोग पहले क्वेश्चन में बात किए थे, जो कि बेगूसराय में है, तो ये पहला था। उसके अलावा दो जो बना है वो नागी और नकटी, जो इस क्वेश्चन में हम लोग बात कर रहे हैं। तो टोटल अब कितने हो गए रामसर साइट्स हमारे इंडिया में? टोटल हो गए हैं 82, बयासी। और बिहार में टोटल कितने हो गए हैं? तो बिहार में टोटल हो गए हैं तीन हो गए हैं रामसर साइट्स। तो ये जो पहला था कांवर लेक बर्ड सेंचुरी, हम लोग बात कर चुके हैं, 2020 में इसको रिकॉग्नाइज किया गया था रामसर साइट्स के रूप में। और अगर बात किया जाए सबसे ज़्यादा कहाँ है इंडिया में, तो तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा है। कितने हैं? 16 रामसर साइट्स हैं। उसके अलावा दूसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश है, जहाँ पे 10 रामसर साइट्स हैं, और हमारे बिहार में तीन रामसर साइट्स अब हो गए हैं। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, भीम बांध क्या है? क्या एक ये बुद्धिस्ट टूरिस्ट प्लेस है या जैन टूरिस्ट प्लेस है, या तो फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मतलब वन्य जीव अभ्यारण्य है, या तो फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये भीम बांध एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, मतलब वन्य जीव अभ्यारण्य है, और ये कहाँ है? ये बिहार के मुंगेर जिले में है। तो तीसरे का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। चौथा देखते हैं, बोध गया में स्थित महाबोधि मंदिर किस वर्ष यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शुमार हुआ? ये महाबोधि मंदिर तो ये बना था सन 2002 में यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट बना था। चौथे का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अभी हाल ही में जो बजट 2024 आया था उसमें महाबोधि टेम्पल और विष्णुपद टेम्पल कॉरिडोर जो कि गया में है और महाबोधि टेम्पल जो कि गया के बोध गया में है, उसको अब ट्रांसफॉर्म किया जाएगा वर्ल्ड क्लास टूरिज्म डेस्टिनेशन के रूप में। ऐसा बजट 2024 में अनाउंस किया गया है और इसको ठीक उसी मॉडल पे बनाया जाएगा जिस मॉडल पे काशी विश्वनाथ टेम्पल कॉरिडोर बनाया गया है, जो कि उत्तर प्रदेश के वाराणसी में है। आगे देखते हैं पांचवा, बोध गया किस धर्म का एक प्रसिद्ध स्थान है? तो बोध गया बौद्ध लोगों का एक प्रसिद्ध स्थान है। पांचवे का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो ये जो है ऐसा क्यों है, ये बौद्ध लोगों का सबसे ये मेन स्थान क्या है, क्यों है सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पवित्र स्थान इसलिए है क्योंकि यहीं पे बोध गया में ही एक पीपल के पेड़ के नीचे, जिसको बाद में बोधि ट्री कहा गया, वहाँ पे जो गौतम थे, जब इनको सुप्रीम नॉलेज की प्राप्ति हुई तो इनके नाम के साथ बुद्ध जुड़ गया। बुद्ध का मतलब होता है the enlightened one, मतलब जिनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई हो, तो इनके नाम के साथ बुद्ध जुड़ गया और इनका पूरा नाम हो गया गौतम बुद्ध। तो इनको बोध गया में ही ज्ञान की प्राप्ति हुई थी एक पीपल के पेड़ के नीचे, इसीलिए बोध गया बौद्ध लोगों के लिए बहुत ही पवित्र स्थान है। आगे देखते हैं छठा क्वेश्चन, बिहार के नालंदा में स्थित पुरातात्विक स्थल नालंदा महाविहार, जो कि पहले नालंदा यूनिवर्सिटी था, वो किस वर्ष यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल हुआ? तो ये शामिल हुआ था सन 2016 में। छठे का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। तो जो गुप्त वंश के राजा थे कुमार गुप्त वन, इन्होंने ही नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी 427 ईस्वी में। बाद में 1190 के दशक में बख्तियार खिलजी नाम के एक व्यक्ति, जो कि एक टर्किश अफगान मिलिट्री जनरल थे, उन्होंने नालंदा यूनिवर्सिटी को बिल्कुल ही जला दिया था, खाक कर दिया था जलाकर। अब नालंदा यूनिवर्सिटी का नया कैंपस फिर से बनकर तैयार हो गया है और इसको बनाया भी गया है, इसको इनॉग्रेट भी कर दिया गया है। वहाँ पे इनफैक्ट क्लासेस भी चल रही हैं और इसको बनाया गया सत्रह सौ उनचास करोड़ रुपए में नया कैंपस, और ये भी बिहार के नालंदा जिले में ही बनाया गया है, राजगीर में। आगे देखते हैं सातवां क्वेश्चन, मैला आंचल उपन्यास ये किसके द्वारा लिखा गया? तो ये लिखा गया फणीश्वर नाथ रेणु के द्वारा। सातवां का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, बहुत ही फेमस ये उपन्यास है। आठवां क्वेश्चन देखते हैं, भोजपुरी के शेक्सपियर नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? तो ये है भिखारी ठाकुर जी, ये भोजपुरी के शेक्सपियर नाम से ये प्रसिद्ध हैं। आठवें का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नौवां देखते हैं, विदेसिया ये किनका काम है, ये किनका वर्क है विदेसिया? तो ये है भिखारी ठाकुर जी का ही काम है, जिनको भोजपुरी का शेक्सपियर भी कहा जाता है। तो नौवे का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। दसवां देखते हैं, बाबूजी के नाम से कौन जाने जाते थे? तो बाबूजी के नाम से जाने जाते थे बाबू जगजीवन राम। दसवें का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो ये कौन थे जिनको पॉपुलरली बाबूजी के नाम से जाना जाता था? तो एक इंडियन इंडिपेंडेंस एक एक्टिविस्ट थे ये, और ये बिहार से राजनेता भी थे। मतलब कि ये आज़ादी के लड़ाई के समय ये एक बहुत ही, अ, इनका योगदान रहा था, एक्टिविस्ट थे उस समय, और बिहा-, बाद में बिहार के नेता भी बने। और इन, इसके साथ साथ all India depressed classes league जो है, जो इसका गठन हुआ था, तो इनके जो मेन मतलब, अ, गठन किया गया था वो किया गया था doctor B R Ambedkar ji के द्वारा सन 1930 में। लेकिन इसके गठन में कहीं ना कहीं ये जो बाबू जगजीवन राम जी थे, इनका भी एक बहुत ही बड़ा योगदान था। तो ये जो all India depressed classes league था, ये करता क्या था? तो ये बेसिकली दलितों को इक्वालिटी के लिए काम करता था कि ये भी बराबर के नागरिक है, समान नागरिक है, इनको भी समान अधिकार होने चाहिए। उसके लिए ये ऑर्गेनाइजेशन एसोसिएशन काम करता था, all India depressed classes association, जिसके मेन जो गठन किया गया था ये doctor B R Ambedkar ji के द्वारा किया गया था, लेकिन इसमें बाबू जगजीवन राम जी का भी हाथ था। आगे देखते हैं ग्यारहवां, जगजीवन राम स्टेडियम ये बिहार के किस जिले में है? तो ये है बिहार के खगौल, जो कि एक्चुअली पटना में पड़ता है, तो ये बिहार के पटना जिले में है और खगौल में है। ग्यारहवें का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। बारहवां देखते हैं, कुंवर सिंह बिहार के किस जिले से हैं? तो ये बिहार के भोजपुर, जो कि आरा भी कहा जाता है, वहां से है ये कुंवर सिंह जी, जिनका अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में बिहार में, बिहार से इन्होंने नेतृत्व किया था अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई को, इसीलिए इनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। तो ये बिहार के भोजपुर, जो कि आरा जिला है, वहां से ये बिलोंग करते हैं।
तेरहवां क्वेश्चन देखते हैं, वीर कुंवर सिंह स्टेडियम ये किस जिले में स्थित है? उनके ही नाम से है, वीर कुंवर सिंह जी के नाम से ही है, तो ये भी बिहार के आरा जिले में ही है। तेरहवें का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। चौदहवां देखते हैं, वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी ये किस जिले में स्थित है? चूंकि ये आरा भोजपुर से ही बिलोंग करते थे, इसीलिए ये यूनिवर्सिटी भी यही है। चौदह का, चौदहवां का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। पंद्रहवां देखते हैं, राजेंद्र प्रसाद एक बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने, वो किस साल बने थे? हम लोग ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो सारे इंपॉर्टेंट सेशंस के बारे में हम लोग पहले बात कर चुके हैं, अगर आप लोग पहले के सीरीज नहीं देखें तो उसको जरूर देखिए, क्योंकि ये तो आठवां पार्ट है। इसके पहले हम लोग सात पार्ट ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, जिसमें हम लोग साढ़े तीन सौ से ज़्यादा क्वेश्चंस पहले हम लोग कवर कर चुके हैं। तो राजेंद्र प्रसाद जी एक बार बने थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष, तो ये बने थे सन उन्नीस सौ चौंतीस पैंतीस में। पंद्रहवें का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो ये अड़तालीसवां कांग्रेस का सेशन था और ये 1934 में हुआ था, ये बॉम्बे में हुआ था। राजेंद्र प्रसाद जी उस समय अध्यक्ष बने थे और उसी समय कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ था। तो ये सारी जानकारियां आप लोग ध्यान रखिएगा। तो पंद्रहवां का यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। सोलहवां देखते हैं, संविधान सभा के अध्यक्ष कौन चुने गए थे? तो संविधान सभा के अध्यक्ष चुने गए थे राजेंद्र प्रसाद जी। सोलहवें का भी ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं सत्रहवां, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के बारे में निम्न में से कौन सा कथन गलत है, आपको यह बताना है। तो पहला देखते हैं, he was elected president of India twice, ये भारत के दो बार राष्ट्रपति चुने गए थे, बिल्कुल ये तो सही है, लेकिन हमें यहाँ पे कौन सा कथन गलत है ये चुनना है, लेकिन पहला कथन तो सही है। दूसरा देखते हैं, he was first president of the constituent assembly, क्या ये संविधान सभा के पहले अध्यक्ष थे? नहीं, ये पहले नहीं थे, पहले सच्चिदानंद सिन्हा जी थे। तो यहाँ पे ये ऑप्शन गलत है, तो हमारा तो यही हो जाएगा सत्रहवां का यहाँ पे ऑप्शन, हमारे लिए यही ऑप्शन चुनना होगा हमें, सत्रहवां का बी। आगे देख लेते हैं, he was close associate of Mahatma Gandhi, बिल्कुल ये महात्मा गांधी के बहुत ही करीबी थे। आगे देखते हैं, Britishers imprisoned him during salt satyagraha, नमक आंदोलन के दौरान ब्रिटिश लोग इनको गिरफ्तार कर लिए थे, ये भी बात बिल्कुल सही है। तो एक ही कथन गलत है, वो है ऑप्शन बी, यही हमारा ऑप्शन हो जाएगा सत्रहवें का बी। आगे देखते हैं इसके बारे में डिटेल से। तो सबसे पहले राजेंद्र प्रसाद जी इंटरिम प्रेसिडेंट बने थे 26 जनवरी 1950, जिस दिन स-, संविधान को, अ, लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 को, उसी दिन ये इंटरिम प्रेसिडेंट बन गए थे और 13 मई उन्नीस सौ बावन तक ये इंटरिम प्रेसिडेंट रहे थे। बाद में चुनाव हुआ 13 मई उन्नीस सौ बावन को, तो ये पहली बार बने राष्ट्रपति, फिर उसके बाद संतावन में दूसरी बार भी बने और ये उन्नीस सौ बासठ तक भारत के राष्ट्रपति थे। आगे देखते हैं डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी, जो कि फर्स्ट प्रेसिडेंट थे संविधान सभा के, बाद में फिर राजेंद्र प्रसाद जी परमानेंट प्रेसिडेंट बने संविधान सभा के। अभी के जो हमारे प्रेसिडेंट है वो द्रौपदी मुर्मू जी, ये आप लोग जानते हैं। आगे देखते हैं अठारहवां, बिहार के पहले मुख्यमंत्री कौन थे?
तो बिहार के पहले मुख्यमंत्री थे श्री कृष्ण सिंह जी। अठारहवें का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इनको प्यार से श्री बाबू भी इनको कहा जाता था। ये चीफ मिनिस्टर थे बिहार के 1946 से लेकर 1961 तक। अगर पूछा जाए पहले गवर्नर कौन थे, तो आज़ादी के पहले वाले जो गवर्नर थे वो थे सर जेम्स डेविड सिफ्टन। लेकिन अगर आज़ादी के बाद के पहले गवर्नर पूछा जाए तो वो थे जयराम दास दौलत राम। अभी जो हमारे सीएम हैं वो है नीतीश कुमार जी और अभी के हमारे गवर्नर हैं राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जी। आगे देखते हैं उन्नीसवां क्वेश्चन, बिहार के पहले उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री ये कौन थे? तो ये थे अनुग्रह नारायण सिन्हा। उन्नीसवें का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। बीसवां देखते हैं, जयप्रकाश नारायण जी की जीवनी जयप्रकाश के लेखक कौन थे? तो इसके लेखक थे राम वृक्ष बेनीपुरी। तो बीसवें का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। जयप्रकाश नारायण जो थे इनको लोकनायक भी कहा जाता था। इन्होंने एक मूवमेंट चलाया था जेपी मूवमेंट, और इनको कहा जाता था लोकनायक। आगे देखते हैं इक्कीसवां क्वेश्चन, भारत का सबसे ऊंचा बौद्ध स्तूप ये किस जगह पर स्थित है? तो ये केसरिया में स्थित है। इक्कीसवां ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। और ये केसरिया स्तूप जो है ये बुद्धिस्ट स्तूप है। केसरिया एक जगह का भी नाम है, इसीलिए इसको केसरिया स्तूप कहा जाता है। ठीक उसी तरीके से जैसे सांची का स्तूप, तो ये एमपी में है, सांची एक जगह है, इसीलिए इसको सांची का स्तूप कहा जाता है। और ये है केसरिया में, इसीलिए केसर, केसरिया स्तूप कहा जाता है। तो ये बिहार के ईस्ट चंपारण, पूर्वी चंपारण जिले में है केसरिया स्तूप, जो कि भारत का सबसे बड़ा स्तूप है। इसका जो कंस्ट्रक्शन का काम है ये शुरू हुआ था तीसरी सेंचुरी ईसा पूर्व में इसका कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ था। और अगर इसकी सरकमफ्रेंस की बात करें तो ये लगभग 400 फीट है, और अगर इसकी ऊंचाई की बात करें तो ये 104 फीट है, और ये भारत का सबसे बड़ा स्तूप है। आगे देखते हैं बाईसवां, विश्व शांति स्तूप ये बिहार के किस जगह पर स्थित है? तो ये बहुत ही फेमस है और ये नालंदा के राजगीर में यह स्थित है। बाईसवें का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। तेईसवां देखते हैं, जरासंध का अखाड़ा ये निम्न में से किस जगह पर है? तो ये भी राजगीर में ही है। तेईसवें का भी ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। चौबीसवां क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक पर्यटक स्थल नालंदा में स्थित है, आपको ये बताना है। वो नालंदा में लोकेटेड है, तो ये है वेणुवन विहार, ये नालंदा के राजगीर में है। चौबीसवां का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। पच्चीसवां देखते हैं, गांधी जी सत्याग्रह का अनुभव सबसे पहले किस जगह पर किए? तो ये सबसे पहले बिहार में किए, चंपारण में भी किए, ये भी हम लोगों को पता है। लेकिन यहाँ पे दो है, ईस्ट या वेस्ट। तो इन्होंने कहाँ पे किया था? तो इन्होंने ईस्ट चंपारण, पूर्वी चंपारण में इन्होंने सबसे पहले सत्याग्रह का अनुभव किया था। पच्चीसवें का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो चंपारण सत्याग्रह क्या था? ये इंडिया का पहला सविनय अवज्ञा आंदोलन था, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था, जिसको महात्मा गांधी जी के द्वारा लॉन्च किया गया था।
ये पहला सत्याग्रह मूवमेंट था 1917 में, जिसको महात्मा गांधी जी के द्वारा लॉन्च किया गया था। तो ये था क्या? ये एक फार्मर्स अपराइजिंग था, मतलब किसानों का एक आंदोलन था बिहार में ब्रिटिश शासन के दौरान। इसके पहले, इस सत्याग्रह के पहले जो किसान थे बिहार के, वो तीन कठिया सिस्टम को फॉलो करते थे। मतलब अगर किसी के पास एक बीघा जमीन है, मतलब 20 कट्ठा, तो उसमें से तीन कट्ठा इनको रिजर्व रखना पड़ता था नील की खेती के लिए, जबरदस्ती करवाया जाता था नील की खेती। तो ऐसा कुछ हिसाब किताब था कि लोगों के पास खाने को नहीं था और ब्रिटिश लोग यहाँ पे नील की खेती करवा रहे थे जबरदस्ती। आगे देखते हैं, राजकुमार शुक्ला वो व्यक्ति थे जिन्होंने गांधी जी से आग्रह किया था कि चंपारण में आकर किसानों की स्थिति को देखें और उस पर विचार करें। आगे देखते हैं छब्बीसवां क्वेश्चन, गांधी जी से संबंधित भितिहरवा आश्रम ये बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ये बिहार के वेस्ट चंपारण में स्थित है। छब्बीसवें का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि ये भितिहरवा आश्रम क्या था। तो ये एक सेंटर था सोशल वर्क का, सामाजिक कार्य का। किसके द्वारा ये बनाया गया था? गांधी जी के द्वारा ये बनाया गया था। कब बनाया गया था ये? उस समय जब चंपारण का मूवमेंट चल रहा था 1917 में, उसी के दौरान इसको बनाया गया था। तो उस समय तो चंपारण एक ही था, बाद में ये ईस्ट और वेस्ट बट गया। आगे देखते हैं सत्ताईसवां, स्वामी सहजानंद सरस्वती ने किस जगह पर एक आश्रम बनवाया था? तो ये स्वामी सहजानंद जो है ये बिहार में पटना में इन्होंने एक आश्रम बनवाया था। सत्ताईसवें का ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं अट्ठाईसवां, पादरी की हवेली ये किस साल में बना था? तो ये बना था 1772 में। अट्ठाईसवां का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो ये पादरी की हवेली, जिसको मैंशन ऑफ the pastor भी कह सकते हैं, जो पादरी होते हैं उनके लिए हवेली, इसको सेंट मैरीज चर्च भी इसको कहा जाता है और ये बिहार का सबसे पुराना चर्च है। अब पहले तो ये चर्च बना था 1713 ईस्वी में, लेकिन आज का जो स्ट्रक्चर है हमारे सामने, आज जिस चर्च को हम लोग देखते हैं वो बेसिकली डिजाइन किया गया था एक वेनेशियन आर्किटेक्ट के द्वारा जिनका नाम था टिरेटो, और ये बना था 1772 में। तो आज जो हम लोग देखते हैं चर्च, सेंट मैरीज चर्च, वो बना था 1772 में। उनतीसवां क्वेश्चन देखते हैं, मुस्लिमों के पर्यटन स्थल गोरौल शरीफ ये बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है बिहार के सीतामढ़ी में। उनतीसवें का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो बिहार शरीफ और फुलवारी शरीफ के बाद मुस्लिम्स का बिहार में जो सबसे पवित्र स्थान है वो है गोरौल शरीफ, जो कि सीतामढ़ी में है। आगे देखते हैं तीसरा क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन भी होगा। सासाराम में स्थित शेर शाह का मकबरा किस शैली में ये बनाया गया है? शेर शाह का जो मकबरा है सासाराम में, ये बनाया गया है अफगान शैली में, अफगान स्टाइल में। तीसरे का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। तो शेर शाह का मकबरा है सासाराम में। इसके बाद हम लोग जो सारे मुगल बादशाह थे उनके मकबरा कहाँ कहाँ है वो हम लोग एक ही स्लाइड में देख लेते हैं। बाबर जो कि पहला मुगल सम्राट था उसका है अफगानिस्तान के काबुल में। हुमायूं का मकबरा है दिल्ली में, अकबर का है सिकंदरा में, जहांगीर का लाहौर में, शाहजहां का आगरा में और औरंगजेब का है महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में। तो आज के हमारे यही 30 क्वेश्चन थे। हम लोग जरूर मिलेंगे अगले पार्ट में। ये सीरीज जो है ये बिल्कुल कंटिन्यू रहेगा। अगर आप लोग इस चैनल से अब तक नहीं जुड़े हैं तो ज़रूर जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स में इसको ज़रूर शेयर कीजिए। और एग्जाम के पहले पहले तक हम लोग 2000 से भी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे, जिसमें से आप मान कर चलिए कि लगभग 55 से 60 क्वेश्चन आपको इसी सीरीज से देखने को मिलेगा BPSC एग्जाम 2024 में। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले पार्ट में।